Okay, so hi guys, this is GamingPro Ocean and आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में अपन बात करने वाले हैं कि कैसे एक टीम अपने गेम प्ले को बहुत खराब से बहुत अच्छा कर सकती है, बस थोड़े बहुत स्टेप्स को माइंड में रख करके। इनफैक्ट इसके अंदर आता है कैसे आप रश कर सकते हो कॉम्पिटिटिव में, एंड ट्रस्ट मी ये बहुत सारी टीम्स को देख करके इसमें से भी बहुत थोड़ी थोड़ी चीजें सीखने को मिल सकती हैं। सो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अमेजिंग तरीके से समझाने वाला हूं रश कैसे कर सकते हो, उसके बाद कॉम्पिटिटिव एग्जांपल्स के थ्रू किसी के लिए जोन कैसे रोक सकते हो। बहुत अल्टीमेट तरीके के एग्जांपल्स यहां पर मिलने वाले हैं। सो पूरी वीडियो एंड तक देखना। अगर आप नए आए हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो एंड कमेंट के अंदर मुझे बताओ भाई कौन सी टीम BGMS जीतेगी, क्योंकि BGMS में बहुत सारे अलग अलग रूल्स होने वाले हैं। तो लोगों को यह भी नहीं समझ में आ रहा कि भाई कौन सी टीम को इन्वाइट गया है, कौन सी को नहीं गया है। जिन टीमों के बारे में तुम सोच रहे हो उनके पास इनवाइट्स जा चुके हैं, डोंट वरी, कोई अभी नहीं बता रहा है बट जल्दी बताएगा। प्लस अपडेट्स टीम में प्लेयर्स के यहां वहां होने की वो अपडेट्स भी तो बहुत ज्यादा भयंकर होने वाले हैं। सो इन सब चीजों के ऊपर हम लोग करने वाले बात, but let's actually begin. So सबसे पहले यहां तीन मैं एग्जांपल्स लूंगा ऑफ this team TJB, ठीक है। टीजेबी जो है ना ये भयंकर है। भयंकर क्यों? सबसे पहला एग्जांपल भाई आप जोन के साइड में टीम्स को कैसे रोक सकते हो, वो है ये सबसे पहला एग्जांपल। अभी ना अगर मैप की मैं बात करूं और सर्कल की बात करूं, तुम देख सकते हो सर्कल जो है वो आ रहा है। एक बहुत अच्छी फॉर्मेशन है अगर आपको जोन के बाहर रोकना है। One two one, one two one का स्प्लिट, अगर आपके पास चारों प्लेयर्स जिंदा है ना तो वन टू वन का स्प्लिट अगर आपने कर लिया भाई कोई आपके अगेंस्ट जा ही नहीं सकता, निकल ही नहीं सकता। एक प्लेयर पूरे ब्रिज से आने वाली टीम को देख रहा है जिनको ऑलरेडी सर्कल ने दिक्कत देना शुरू कर दिया। मैं मानता हूं यहां पर ये एक्स्ट्रा हेल्थ बार होती है जो you know आपके लिए रहती है, बट then again circle से अगर कोई टीम आ रहा है तो आ, कोई टीम आ रही है तो आप उसके ऊपर कैसे प्रेशर बनाओगे। वन टू वन का स्प्लिट, टीजेबी के एक प्लेयर ने डीआरएस स्लीपी को डाउन किया। जैसे ही ये हुआ, दो प्लेयर ऊंचाई पर, यहां एक प्लेयर यहां और एक पीछे घर पे, ठीक है। अभी टॉप व्यू आएगा तो मैं तुम्हें दिखाऊंगा। ये वन टू वन का स्प्लिट बहुत अच्छा है टू कम्युनिकेट, क्योंकि इसने बंदों के बारे में बताया लोग आ रहे हैं, एक प्लेयर ने बताया लोग आ रहे हैं, ऊंचाई वाले प्लेयर्स ने प्रेशर बनाया, और अगर वहां से निकल भी गए तो भाई रुकेंगे तो सबसे पहले घरों पर जाकर के ना टीम, क्योंकि उनके ऊपर गोलियां चली हैं तो खुद को हील करने के लिए, सब चीज करने के लिए रुकेंगे। टीजेबी के बाकी दो प्लेयर्स यहां पर, इनके स्प्रे तो चुंबक होते हैं, ठीक है, तो वो चुंबक लेकर के मारा बड़े आराम से, जो नॉक थे उनकी कन्वर्जन निकाली। एंड यहां पर एक प्लेयर जिसकी की मैंने बात करी, यहां पर दो प्लेयर एंड ये रहा तीसरा प्लेयर। क्या होगा अगर कोई टीम यहां से भी आती है ना, यहां से गोलियां चलेंगी तो वो टीम यहां जाएगी। अब इस प्लेयर के ऊपर पूरी बात आ जाती है, थ्रोएबल्स कर सकता है ये, प्रेशर बना करके उनको यहां पर लेकर के आएगा तो इधर वाले गोलियां मारेंगे। तो ऐसे वन टू वन के जो स्प्लिट्स है ना वो बहुत ज्यादा इफेक्टिव हो जाते हैं किसी भी टीम को रोक के रखने के लिए। टीजेबी की कुछ स्ट्रैटेजी है जो बहुत अच्छे एग्रेशन वाली हैं, जो ना फायदा देती हैं।
इस फ़ोन की तो हम अभी बात करेंगे नहीं, इसके बाद आगे चलते हैं टीजेबी की अगली फाइट पर। बहुत जल्दी इनफैक्ट ये वाली फाइट भी होकर के खत्म हो जाती है, ठीक है। उस फाइट के ऊपर चलते हैं to just you know talk about कि उस सिचुएशन में क्या किया टीजेबी ने। लुक एट दिस. अब टीजेबी को पता है कि भाई सामने से टैलेंट के प्लेयर्स आ रहे हैं, योरू और लिनक्स आ रहे हैं, एंड एक स्प्रे यहां पर तुम दाद दे सकते हो इनके स्प्रे कंसिस्टेंसी की। जैसे ही ये उसी सेम मैच के अंदर की फाइट है, जैसे इन्होंने अब हायर ग्राउंड और एक अच्छा ओपन ग्राउंड लिया ना, ये प्लेयर स्प्लिट हो गए टू टू के स्प्लिट फॉर्मेशन में, टू टू। एक ये है टू टू से मुझे पता है यहाँ पर लोगों को क्या ही याद आता होगा, बट एक ये हिल है, हिल के इधर दो प्लेयर्स और हिल के इधर दो प्लेयर्स, तो ये बहुत अच्छा टू टू फॉर्मेशन में स्प्लिट हो चुके हैं, जिसके अराउंड हिल के एक साइड से कवर लेकर के प्लेयर्स को मारा जा सकता है और हिल के दूसरी साइड से भी कवर लेकर के प्लेयर्स को मारा जा सकता है। तो ओपन एरियाज में आप बहुत अच्छे तरीके से फाइट्स में बंदों को रोक सकते हो। देखो टीजेबी के प्लेयर वहां एसटी को दिक्कत दे रहे हैं, तो यहां पर टीजेबी का एक प्लेयर डाउन हुआ, बट ये दूसरा। हिप फायर एक्यूरेसी बहुत अच्छी है, हमारे अपडेट्स में भी आनी चाहिए। This one thing I will say, obviously this should happen more, nerf shotguns, क्योंकि अब अदरवाइज एक शॉटगन मेटा ही बन के बैठ चुका है, and we need more of the UMP meta और थॉमसन मेटा। थॉमसन मेटा को अभी दो अपडेट्स पड़े हैं भाई, क्योंकि बाकी अगर बैटल रॉयल्स की मैं बात करूँ तो वहां पर थॉमसन मेटा अभी आया, हम ऑलमोस्ट दो अपडेट वेपन के हिसाब से पीछे चलते हैं। थॉमसन मेटा आने वाला है, होप करो कि उसको वैसे यूटिलाइज किया जाए, क्योंकि फायर रेट ज्यादा होगा और मैगजीन में पचास गोलियों में फायर रेट ज्यादा, तो मतलब समझ लो कितना ज्यादा फायदा दे सकता है, ठीक है। चलो टीजेबी के प्लेयर यहां पर अच्छे तरीके से टेक डाउन किया, दूसरे प्लेयर को भी किया, अपना एक प्लेयर खो दिया और एक सौ चालीस के आसपास का हार्ट रेट जा रहा है भाई का, बट ठीक है, all is well, all is well, all is well बोलते हुए फाइट ली। ये हुई पहली fight. Let's talk about this fight. यहां है बिन बुलाए मेहमान, ये रही टीजेबी, इनको यहां पर घुसना है। हमने बहुत सारे रशेस ट्राई किए हैं ग्लोबल टूर्नामेंट्स में जो काम में नहीं आए। There have been so many rushes जो हमने करने की कोशिश करी जब हम पीएमजीसी में गए थे, या फिर उसके पहले पीएमडब्ल्यूएल के भी एग्जांपल्स हैं, मैं सामने ला करके रख सकता हूं। हमारी बात यह है, या तो हम एक नॉक रश करते हैं या फिर भाई फाइट हो रही है बिना देखे चलो रश कर दो। But what is the right way, वो टीजेबी ने यहां पर किया है, ठीक है। टीजेबी ने एमसीबीजे कर दिया प्रॉपर, जिस तरीके से ये वाली फाइट हुई है। टीजेबी के एक बंदे ने, देख रहे हो, यहां से बंदा देखा और इंस्टेंट। अब इसमें आप भाई अच्छी किस्मत बोल लो, अच्छी बात बोल लो, टीजेबी की एक बात बहुत अच्छी है कि इनके प्लेयर्स, इनफैक्ट इस, इस पूरे इकोसिस्टम की एम ड्रिल्स ना ये लोग बहुत ज्यादा रिलीजियसली करते हैं। एम ड्रिल्स ये लोग बहुत रिलीजियसली करते हैं। इनफैक्ट एक अगर मैं चीज बताऊं, मैं जोनाथन का लाइव स्ट्रीम देख रहा था अभी, एक चीज मैंने देखी, ये मैंने पहले पॉइंट आउट किया हुआ है, मैसेज भी लिखा था गॉड लाइक के मैनेजमेंट को, जॉनी को भी मैसेज लिखा था इस चीज़ के ऊपर। जैसे ये खिड़कियां, ये दो खिड़कियां, राइट, इन दो खिड़कियों को ऐसे देख लो। जॉनी का राइट पीक बहुत अच्छा है, उसका लेफ्ट पीक कंपेरेटिवली उतना अच्छा नहीं है जितना राइट पीक है। बट उसकी लाइव स्ट्रीम में मैंने देखा, स्कूल अपार्टमेंट के अराउंड कहीं पर वो बंदे बंदे लिटा रहा था, तो मैंने देखा उसका लेफ्ट पीक भी अच्छा हो रहा है, which is a better thing, right. अब बेटर है, it's good that the team, the players, they are working on all the things. So yeah, वो तो एक चलो अलग टॉपिक हो गया, अलग बात हो गई, बट मुझे जस्ट बताना था। तो एम ड्रिल्स जो है ना, इट शोज कि उसने एम ड्रिल करी है। मैं ये बता रहा हूँ कि इट शोज कि भाई एम ड्रिल के ऊपर काम किया है। इट शोज कि यहाँ पर भी players you know aim drill के ऊपर जितना ज्यादा वो करते हैं ना। एंड एक और अपना प्लेयर है राज वर्मा स्नैक्स, वो एम ड्रिल बहुत अच्छे से करता है भाई, उसकी तो ऑब्वियसली एक्सरसाइजेज हैं प्रॉपर एम ड्रिल की। तो एम ड्रिल्स के ऊपर जितना ज़्यादा काम किया जाए उतना आप प्रेशर बना सकते हो। टीजेबी के तीन प्लेयर्स इधर से, एक प्लेयर ने गोलियां मारी, खत्म किया एंड सीधा स्लैम इन। ये स्लैम इन बहुत अच्छा है क्योंकि आप ऑलरेडी मैन एडवांटेज में हो। चौथा बंदा, ये वो बंदा है जिसने गोलियां मार करके पहला बंदा खत्म किया था, ठीक है। अब ये यहां से आया, फोर एम के बंदे हैं जरूर और एलजीडी के बंदे हैं जरूर, एलजीडी का एक बंदा पीछे है, बट टीजेबी ने ऑलरेडी आकर के जगह कैसे घेरनी शुरू करी है। इधर प्लेयर को नॉक किया था, ठीक है, खत्म किया। यहां से ये लोग आए, पता है इधर स्मोक्स हैं, मतलब स्टैंडर्ड बंदे होंगे तो इसी घर में होंगे, कोई यहां पर रुकने के लिए यहां स्मोक करेगा नहीं। इस बंदे ने ये एरिया नाप लिया, मतलब यहीं पर होना चाहिए। ये लोग इस घर में आ चुके हैं, मतलब यहीं पर होना चाहिए बंदे। बहुत अच्छी रीड है, बहुत ज्यादा प्यारी रीड है। बस थ्रोएबल्स यहीं पर आने चाहिए। काफी अच्छे से कुक हो रहे हैं एंड इनका कुकिंग भी तुम देख रहे हो कितना ज्यादा टाइम लेकर के प्रॉपर, दे डोंट वेट. हमारे यहां पर कभी कभी क्या होता है कि घर के अंदर ना निकाला, कुक करके फेंक दिया, दो सेकंड एक सेकंड बचा हुआ है। They have their throwable practices also, they know कि भाई कब ऐसे फेंकें कि लगने से पहले यहां आकर के फट जाए रादर देन जमीन पे आकर के फटे। सो, ये छोटी मोटी ट्रेनिंग्स हैं जो काम देती हैं एंड प्लेयर्स कर रहे हैं, राइट। टीजेबी का तो कम्युनिकेशन भी उसी चीज के ऊपर चल जाता है कि भाई घुसना कैसे है, कैसे नहीं घुसना है। अब यहां पर ना ये भाई ने अपनी कबर कैसे खोदी, वी पीछे नॉक पड़ा था, ठीक है, यहां पीछे नॉक पड़ा था, गोलियां इसने चला दी। टीजेबी को समझ में आ गया पहले ये ये और फिर वो है डेजर्ट, ठीक है, ये मेन कोर्स है, मेन कोर्स खाना और उसके बाद डेजर्ट पे जाना है। बड़े आराम से उनको ये चीज पता चल चुकी है कि उधर की तरफ भी बंदा है, क्योंकि टीजेबी का एक प्लेयर तो वहां से आ रहा है। जैसे एक ग्रेनेड से बंदा डाउन हुआ, नॉक हुआ है, फिनिश नहीं हुआ, मतलब एक और आदमी होगा, उस आदमी के ऊपर हो सकता है, देख लिया है इंस्टेंट। ये बहुत अच्छा एग्रेसिव स्टांस वाला रश है और इसमें अपना बंदा भी बचाने की पूरी पूरी कोशिश है जो यहां पर you know करी गई है। फोर एम का बंदा मतलब मूव जरूर किया, लेकिन आगे कुआं पीछे खाई। एक तरफ एलजीडी का प्लेयर है जो खुद अपने जीवन के लिए फाइट ले रहा है, तो जैसे यहां पर हुआ एलजीडी का प्लेयर भी स्पॉट हो चुका है, इंस्टेंट खत्म। This is like a very good example of ultimate aggression.
और वही चीज यहाँ देखने को मिली है। How to build that ultimate aggression and what ultimate aggression leads you to the good fight, वो चीज यहाँ पर दिखाई गई है। आप लोगों को वीडियो कैसी लगी मेरे को जरूर बताना। अगर बढ़िया लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मेरे को बताओ BGMS कौन जीत रहा है आप लोगों में से, आप लोगों में से मतलब टीम्स में से, आप लोगों के कमेंट्स में से। एंड यस गाइस, हम लोग मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए stay safe, stay industry, awesome and peace out guys. Have a amazing day, take care, bye bye.